Hey guys, welcome back to our channel. Actually आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि अगर आपके पास मान लीजिए से फोर फाइव इमेजेस है, अगर आप उनको कन्वर्ट करना चाहते हैं एक collage में, ठीक है। सो अभी इसको छोटे से एग्जांपल के साथ समझ लेते हैं कि एक्चुअली में करेंगे क्या। तो आप जैसा कि अभी मेरे स्क्रीन पे एक इमेज देख पा रहे होंगे, उस इमेज में आप लोग देख पा रहे होंगे कि, कि एक ही इमेज के अंदर चार पांच इमेजेस को मैंने ऐड किया। तो इसे क्या कहते हैं, एक्चुअली में collage कहते हैं, ठीक है ना। तो इस collage को कैसे फॉर्मेट मतलब कैसे बनाना है वो सीखेंगे आज हम लोग। सो, इसके लिए मैं एक वेबसाइट है जिसका यूज़ करूँगी और आप लोगों को दिखाऊंगी। सो, एक छोटे से एग्जांपल के साथ देखेंगे। मैं एक्चुअली में ये कुछ इमेजेस है, मतलब ये जो ऊपर मतलब शॉर्ट एंड सर्कल्स हैं वो इमेजेस हैं। I am just marking it I M, ठीक। ये जो है हमारी इमेजेस है, this and this, this one also third and this one fourth. ये हमारी चारों इमेजेस है और इनको हम कन्वर्ट करना चाहते हैं एक फ़ोटो, मतलब एक जो ऐसी फ़ोटो हो जिसके अंदर चारों इमेजेस एक तरह से सेट हो, ठीक है ना। तो हम इसको ड्रैग एंड ड्रॉप के ऑप्शन से इनको करेंगे फॉर्म, ठीक है। सो इसके लिए मैं एक वेबसाइट है जिसका यूज़ कर रही हूँ। सो उसका जो वेबसाइट का लिंक है वो दे दिया है मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में। तो वहाँ पे आप लोग जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। वहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड साइड में आपको एक मतलब क्वेश्चन दिखेगा, how many photos, ठीक है। तो आपको वहाँ पे all one two three four five six eight, ठीक है ना। तो आपको एट तक ऑप्शंस मिलेंगे। सो, आपको जितनी भी इमेजेस चाहिए, मतलब जितनी भी आप इमेजेस ले रहे हो कन्वर्ट करने के लिए, जैसे यहाँ पे अभी सिक्स इमेजेस है तो मैंने सिक्स इमेजेस का फॉर्मेट लिया होगा, ठीक है। सो, अभी मतलब फोर इमेजेस हम ऐड करेंगे, ठीक है ना। एक इमेज होगी जिसके अंदर हम फोर इमेजेस का ऑप्शन मतलब एग्जाम्पल ले रहे हैं, ठीक है ना। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे फोर। अगर आप फाइव का ले रहे हो तो आपको फाइव का सेलेक्ट करना है, ठीक है ना। सिक्स ले रहे हो सिक्स का सेलेक्ट करोगे। इस पर आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जहाँ पे आपको फोर इमेजेस का फॉर्मेट होगा। मतलब ये देख सकते हो कुछ इस तरह ऐसा होगा, this one. तो ऐसी आपको कितनी होगी, ऐसे मतलब चार पांच मिल जाएंगी, ऐसे बहुत सारी मिल जाएंगी। तो ये मतलब बेटर है मेरे लिए, ये वाला जो collage फॉर्मेट है वो बेटर है। अब यहाँ से आप साइज सेटिंग करना चाहते हो वो कर सकते हो। बॉर्डर बैकग्राउंड, अब बॉर्डर बैकग्राउंड क्या है, बॉर्डर बैकग्राउंड और बॉर्डर की जो विड्थ होगी, मतलब थिकनेस होगी वो कितनी रखनी चाहते हो वो भी आप यहाँ से मतलब अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। सो, अभी मैं आपको यहाँ पे साइज सेटिंग में दिखा दूँ कि साइज सेटिंग में आपको इमेज साइज मतलब इमेज की आप जो साइज है वो कितना रखना चाहते हो, one nine two zero into one zero eight zero रखना चाहते हो, या फिर सेकंड ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे one two eight zero into seven two zero या फिर फेसबुक कवर या फिर स्क्वायर इमेज, ठीक है ना। तो फेसबुक कवर पे मान लीजिए जैसे हमने अभी सेलेक्ट किया और उसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है, ठीक है। सो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो, मतलब अभी हम स्क्वायर इमेज रखेंगे तो अभी से अप्लाई कर देते हैं, ठीक है ना, सेलेक्ट करके। उसके बाद आपको बॉर्डर की थिकनेस जितनी भी रखनी है आप उतना रख सकते हो, ठीक है ना। तो मैं बॉर्डर की थिकनेस कुछ इतना रखना चाहती हूँ तो मैंने सेलेक्ट कर लिया, आप लोगों को जितना भी बेटर लगे आप उतना कर सकते हो, ठीक है। सो अभी क्या करेंगे हम लोग कि ऐड इमेजेस, अब इसका मतलब इमेजेस जो है ऐड करेंगे उनको। सो, अभी आप लोग देख पा रहे होगे कि मैंने तो मतलब पूरा मतलब पूरा जो पीछे का मतलब एक तरह से फॉर्मेट होगा वो रेडी हो गया हमारा, ठीक है। अब इसमें लास्ट स्टेप कह लीजिए इसे कि जो लास्ट स्टेप है वो हमारा इसे इमेज, ठीक है ना। अब इसको इमेज को ऐड करना है, ऐड इमेजेस आपको राइट हैंड साइड में मिल जाएगा, वहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, आपका फाइल एक्सप्लोरर एक्सप्लोरर जो है ऑन हो जाएगा और वहाँ से आप अपनी इमेजेस को सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कुछ इमेजेस हैं जिनको सेलेक्ट कर लेती हूँ। सो, मैं अभी यहाँ पे फोर इमेजेस सेलेक्ट करूँगी क्योंकि मैंने फोर इमेजेस का जो फॉर्मेट है वो चूज़ किया है। तो मैंने ऑलमोस्ट कर लिया three images select and the last but not the least image, ठीक है। सो, अब इनको क्या करेंगे, इनको यहाँ पे लाने के लिए करेंगे हम ड्रैग एंड ड्रॉप, मतलब इस इमेज को ड्रैग करके यहाँ पे ड्रॉप कर देंगे, ड्रैग एंड ड्रॉप, यही मतलब जो आपको प्रोसेस है वो करना है कंटिन्यू। एक्चुअली मैं यहाँ पे तीन ही फोटोज जो थी वो सेलेक्ट हो पाई थी एक्चुअली में, that's one या ठीक है, फोर फोटोज थी, ओके ओके। सो अब इनको मतलब आपको साइजनिंग मतलब left hand right hand side में जहाँ पे मतलब फिक्स करना है आप वहाँ आप यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। सो कुछ इस तरह this one. अब ये जो मतलब इमेज है वो ऑलमोस्ट रेडी हो गई। अब इसको सेव कैसे करेंगे, आपको यहाँ पे सेव का ऊपर ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड आइकन के साथ, वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। फिर ये थोड़ा लोड होगा, अगर आपका नेटवर्क फास्ट है तो आप ये जल्दी आ जाएगा आपकी स्क्रीन पे, अगर स्लो है तो थोड़ा टाइम लेगा। So let's wait for it. Okay, so आप जैसा कि देख पा रहे होंगे कि हमारे जो इमेज है मतलब इमेज ऑलमोस्ट रेडी हो गया, बस इसको डाउनलोड करना बाकी है। तो आपको डाउनलोड फोटो का फोटो का जो है ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको मैं दिखाना चाहती हूँ कि अगर आप नीचे वाला जो सेकंड ऑप्शन है वो है create a image like this, मतलब वही सेम पेज पे हम दोबारा चले जाएंगे जहाँ से हम लोगों ने इस इमेज को क्रिएट किया है। तो आप लोग जैसा कि देख सकते हो ये जो इमेज है ऑलमोस्ट हो गई है क्रिएट, मतलब पूरी तरह से बन गई है। तो ये देख सकते हो आप लोग कि जो हमने मतलब पूरा फॉर्मेशन रखा था वो कुछ इस तरह से आ गया, बॉर्डर वगैरह मतलब जो भी सेलेक्ट किया था वो आ जाएगा। अब मैं इसको अपना पूरा डेस्कटॉप जो एप्लीकेशन है वहाँ पे ओपन करती हूँ इसको, ठीक है। Let me on there, ठीक है। सो मैंने इसको कर दिया ऑन। सो, देख सकते हो कि मैंने जो पूरा इमेज मतलब सेलेक्ट किया था फोर के लिए, और मैंने आपको एग्जांपल के लिए दिखाया था सिक्स इमेजेस का, ये देख सकते हो। एक और मैंने इमेज जो फॉर्मेट की थी ये फोर इमेजेस का था, और ये भी फोर इमेजेस का जो मैंने अभी किया। और एक मिनट, आ, ये जो मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों को दिखाया था वो था सिक्स इमेजेस का, ये देख सकते हो। तो आप वहाँ से अपना फॉर्मेट जो है इजीली चूज़ करके अपना मतलब जितने भी इमेजेस का आपको फॉर्मेट रखना है वहाँ से आप सेलेक्ट करके इजीली अपना collage जो है उसे बना सकते हो, ठीक है। So that's all in this video. I hope आप लोगों को एक एक स्टेप मैंने आपको बताया है, आप लोगों को समझ आ गया होगा। अगर आपको कोई भी ऐसा स्टेप है जो समझ नहीं आया तो आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। और हाँ, अगर आपको लगता है कि यार मैं किसी भी ऐसी टॉपिक जो आप लोग मुझे सजेस्ट करें उस पर मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना सकती हूँ, तो प्लीज़ से प्लीज़ उस टॉपिक को सजेस्ट कीजिएगा कमेंट में। So that's all in this video. So I hope आप लोगों को जो वीडियो है आ, ये पसंद आई होगी। सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हाँ, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा हमारे चैनल को। So that's all in this video. So bye friends.